अगर पुराने तरीके से आलू सोया बड़ी की रिस्पी खाकर दुखी हो चुके हैं तो एक बार इस रिस्पी को जुरू ट्राई कर लें आप तो उंगलियां चाट चाट कर खाओ गई आपके परिबार बाले भी कहेंगे पहले क्यों नहीं बनाया ऐसा नमस्कार दोस्तों मैं हूँ संजे पाड़ी कुकिंग चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूँ पाड़ी कुकिंग चैनल मैं आज हम नई तरीके से आलू सोया बड़ी की रिस्पी बनाएंगे आपको करना क्या है बस जो जो step मैं बताओंगा आपको उनको follow करना है फिर सिर्फ एक वारिस रिस्पी को अपने घर में try करना है तो यहाँ पर आप देखें दोस्तों तो मैंने पूरी तियारी कर लिया है सोया पूम मैंने गुन गुने पानी में घोलिया है प्याज को फाइन चॉप किया है, टमाटो फाइन चॉप किया है, साथ में आलू के बाइट बनाए हुए है, ग्रिन चिली लिवी है, हरा धनिया है, जिंजर गार्ली का पेस्ट हम रेडी मेट यूज करेंगे, आप घर बाला भी यूज कर सकते हैं सोय को हम मेरिनेट करेंगे, थोड़ी सी हल्दी डालें, इसमें गर्मसाला डालें, धनिया पौडर, साथ में मिर्च पौडर आपने डालना है, एक टेबल स्पून और सॉल्ट डालें, कर्ड के टू टेबल स्पून आपने डालना है, फिर स्टर करके 15-20 मींट आपने सोय को र करना है अब एक पैन में हम मस्टर्ड ओयल लेंगे और आलू को सेलो फ्राई करेंगे आलू को आपने सेलो फ्राई करना है गोल्डन कलर इसका लेना है साथ में ही आपने सोया बड़ी को भी उडेल देना है और इसको भी आपने फ्राई करना है हलका गोल्डन कलर लेंगे हम इ आपने स्टर करना है अच्छी तरह से स्टर करें प्याज को हलका नर्म पढ़ जाए प्याज तो आप मीठी सौंप का प्रयोग करें थोड़ा सा हिंग डालें आप फ्लेवर के लिए फिर स्टर कर लें अच्छी तरह से जब आपका प्याज थोड़ा नर्म पढ़ जाए तो फ मेरी लाल मिर्च का पॉडर में डालूंगा एक टेबल स्पून फिर इनको स्टर कर लेंगे हम अच्छी तरह से पॉडर मसालों को भी आपने कुक करना है ताकि इनका फ्लेवर पूरा ओल में आ जाए साथ में ही आपने टमाटो का प्रियो कर देना है एक टेबल स्पून आपने सॉल्ट डालना है सॉल्ट से आपके टमाटो अच्छी तरह से कुक हो जाएंगे तो सॉल्ट टमाटो के साथ आप जरू टालें एक बावल यहां पर हम कर्ड का डालेंगे अब कर्ड को फटने से तो करें नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं साथ मेंमारी कर्ड अच्छी तरह से अब कुक हो गई है यहां पर आप देख सकते ऐल को बिल्कुल लीज कर दिया है कर्ड ने इसी स्टेज पर आपने सेलो फ्राई आलू और सेलो फ्राई सोया बड़ी का प्रेव कर देना है थोड़ी सी ग्रीन चिली इसमें डालें आप और साथ में हरा धनिया डालें फिर स्टर करना है इनको एक साथ आपने थोड़ा स्टर कर लें अच्छी तरह से ताकि इन में मसाला अच्छी तरह से रच जाए और खाती बार आपके मुँ में एक बेतर स्वाद आए दोस्तो तो बस आपको स्टर करना हो और यहां पर आप देख सकते हैं कितनी लजीज हमारे आलू सोया बड़ी लग रहे हैं दोस्तो आप एक से डेट गिलास पानी का भी लगाएं तो भी इसके फिलेवर में कोई फरक नहीं पड़ेगा तो अब सर्ब करने के लिए हमारी सोया बड़ी बिल्कुल तियार है दोस्तो तो अब इसकी प्लेटिंग हम कर देंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुती स्वादिस्ट लजीस हमारी आलू सोया बड़ी बन कर तियार हो गए यह आप इस इचपाती नान प्रांठा के साथ खाने का भरपूर आनंद ले सकते हैं चाबल के साथ भी आप खा सकते हैं और टिफन में भरकर स्कूल, कॉलेज, दब तर भी ले जा सकते हैं तो दोस्तो आपको करना क्या है जो जो स्टेप मैंने बताये हैं बस एक बार इनको अपने घर में फॉलो करना है और फिर ये एक EGC रिस्पी बहुती असान तरीके से अपने घर में बना कर अपने फैमिली वालों को खिलानी हैं दोस्तो सोया अलू बड़ी की रिस्पी आपको कैसी लगी के मैट सेक्षन में जाकर जरूर लिखें और आप किस तरह से इस रिस्पी को बनाते हैं ये भी जरूर लिखें और मेरे बनाने का जो तरीका है वो आपको कैसा लगा अगर पसंद आया होगा तो मेरे यूट्यूब चैनल पाड़ी कुकिंग को लाइक करें, सेर करें, सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तो नई रेस्पी देखने के लिए बेल नौडिफिकेशन को जरूर दबाएं धन्यव नमस्कार